एकादशी तिथि के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी दोनों की विशेष आराधना पूजा की जाती है। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। जीवन में भला धन किसे नहीं चाहिए, और इसीलिए हम खास दिनों में खास प्रयोग करते हैं ताकि माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर हम पर ढेर सारे धन, खुशियाँ, सुख, संपत्ति बरसाए। ऐसे में एकादशी की तिथि जो श्री हरि का दिन है और एकादशी के दिन श्री हरि प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं और उनके साथ हैं माँ लक्ष्मी। जब भी आप पूजा करें एकादशी के दिन तो श्री हरि और माँ लक्ष्मी दोनों की ही एक साथ करें। अकेले अकेले पूजा करने से आपको पूजा का फल पूरा नहीं मिलता, अधूरा ही मिलता है। इसीलिए जब भी पूजा करें साथ में माँ लक्ष्मी के श्री हरि की ही पूजा करें। अब हम चूंकि बात कर रहे हैं एकादशी के दिन चावल के डब्बे में रख दें, आखिर ऐसी कौन सी वस्तु है जो एकादशी की तिथि पर अगर रखी जाए तो जीवन में सब कुछ आने लगता है। देखिए, एकादशी तिथि के दिन चावल नहीं खाना चाहिए, हर कोई जानता है, लेकिन माँ लक्ष्मी को चावल बहुत पसंद है और साथ ही माँ लक्ष्मी को पसंद है हल्दी और कुमकुम, चांदी। तो आज हम एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे। किसी भी एकादशी के दिन आप एक छोटा सा काम कीजिए। क्या करेंगे, जब आप स्नान वगैरह कर कर श्री हरि माँ लक्ष्मी की पूजा करेंगे तब माँ लक्ष्मी को एक चांदी का सिक्का भेंट करें, अर्पित करें। और ये चांदी का सिक्का आप कोई भी सिक्का आपके घर में पड़ा हुआ है उसको धोकर गंगा जल से शुद्ध करके अर्पित कर दें। माँ लक्ष्मी के सामने रखें किसी पात्र पे। अब इस पर थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा कुमकुम अर्पित करें। फिर आप इस सिक्के को माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद समझकर आप अपने घर के जहाँ पर चावल का डब्बा है जिससे आप निकाल कर रोज चावल बनाती हैं, जहाँ आपने स्टोर करके रखा हुआ है वो नहीं, जहाँ आप किचन में थोड़ा थोड़ा रखते होंगे ना निकाल के खाना बनाने, तो उसी डब्बे में इस सिक्के को रख दें। इस सिक्के को यूं ही पड़ा रहने दें, आप देखिएगा आपका भंडार कभी खत्म नहीं होगा। ये बहुत आजमाया हुआ है और जीवन में बरकत होने लगती है, धन की कमी नहीं होती, कर्जों से कष्टों से मुक्ति मिलती है और हर जगह आपकी तरक्की होती है। अब जब आप चावल बना रहे हैं, आपके चावल आप निकाले हैं धोने के लिए, उसको बनाने के लिए हाथ में चांदी का सिक्का आ जाए, वापस से डब्बे में रख दें।
यूं ही पड़ा रहेगा और हमेशा ध्यान देते रहें। आप देखिएगा जीवन में खुशियाँ आपके घर तक पहुँच चुकी हैं। सिंपल उपाय है, पर करिएगा ज़रूर, क्योंकि इस उपाय को करने से लक्ष्मी स्थिर हो जाती है। अब इसको बदलेंगे कब? किसी भी एकादशी को दिन रखेंगे तो ज़रूर। देखिए, सबसे पहली बात, ज़रूरी नहीं है कि हर एकादशी को आप सिक्का डालें। आप कोई भी एक एकादशी को सिक्का डाल सकते हैं और वो सिक्का चांदी का होगा, लेकिन इस सिर्फ डाल के आप भूल नहीं सकते, इसके प्रयोग होते हैं। आपको तो पता है महीने में दो एकादशियाँ आती है, शुक्ल पक्ष की और कृष्ण पक्ष की। लेकिन एकादशी का व्रत रखने से मन की समस्याओं से आप बच सकते हैं, बाहर निकल सकते हैं और यहाँ तक कि बड़ा से बड़ा टेंशन भी समाप्त हो जाता है। तो आप दोनों एकादशी नहीं भी करते हैं तो कम से कम शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत किया करें तो जीवन की बहुत सारी मुश्किलों से बाहर निकल आएंगे। तो ये जो सिक्का है इसको आप घर के में जो जहाँ से खाना आप बनाते हैं, यानी आपके किचन में, रसोई में जो चावल का डब्बा है उसमें ही आपको डालना है। और इस सिक्के को दीपावली के दिन आपको निकाल कर फिर से रिचार्ज करना है, क्योंकि दीपावली के दिन जब माँ लक्ष्मी की पूजा होगी तब इस सिक्के में आप फिर से उसको निकाल कर पूजा पाठ करेंगे, माँ लक्ष्मी को अर्पित करेंगे तो जीवन की बहुत सारी मुश्किलों से आप निकलेंगे। और उसी सिक्का को फिर से आप चावल में डाल देंगे, यानी कि इसी सिक्का को आपको दीपावली में निकालना है, अच्छे से गंगा जल से शुद्ध करके आप इसकी पूजा करके माँ को अर्पित कर दें और फिर चावल में डाल दें। यानी ये जो आप चावल में डालेंगे ना तो आपके घर में अन्न धन वस्त्र की कमी कभी नहीं होगी। आपको विश्वास नहीं है तो आप करके देखें, आपको एक दो महीने में ही समझ में आ जाएगा कि घर में खुशियाँ आने लगी है, बरकत होने लगी है और जीवन एक बार फिर से अच्छे से चलने लगी है। बहुत सिंपल है, लेकिन इस प्रयोग को आप किसी भी एकादशी को, को कर सकते हैं। साथ ही आप चाहें तो चावल के डब्बे में दो लौंग भी रख सकते हैं। इससे क्या होगा ना, लोगों के किसी भी तरह का तंत्र मंत्र क्रिया आप लोगों पे असर नहीं करेगा। लौंग के बहुत सारे प्रयोग हैं, हम फिर आपसे मिलेंगे, बहुत सारी बातें करेंगे। हर हर महादेव। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें।
अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर लिखें। धन्यवाद।